नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel creative engineer rohit kumar में। दोस्तों आज हम आपके लिए बेहद शानदार प्लान लेकर आए हैं जो आपका ईस्ट फेसिंग है। इसमें आपको फुल फैसिलिटी मिलने वाली है। Attach latrine bath and common latrine bath देखने को मिलते हैं। लॉबी एंड हॉल भी है एंड आपका 3bhk बिल्डिंग है विद कार पार्किंग के साथ। अब आपको देख सकते हैं ये आपका ईस्ट फेसिंग है, ईस्ट में आपका ओपन मिलेगा, बाकी तीनों साइड किसी अन्य की प्रॉपर्टी है। इसका साइज जो है आपका 25 बाई 45 है। गाइस आपको वीडियो शुरू करने से पहले बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe kijiye और बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें, जिससे कि हमारे लेटेस्ट क्रिएटिव प्लान्स आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप हमारे वीडियोज देख सकें। गाइस अगर आप भी अपना बनवाना चाहते हैं प्लान तो हमारे contact number 8192827743 पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो आप देख सकते हैं कि ईस्ट में आपका जो है ईस्ट फेसिंग है, ईस्ट साइड में आपका रोड है। मेन गेट आपका देख सकते हैं 8 फीट का है। यहाँ से एंट्री करने पर आपको मिलता है कार पार्किंग एंड स्टेयरकेस। जी हाँ गाइस, स्टेयरकेस आप देख सकते हैं, यहाँ से आप स्टेयरकेस आप करते हैं। आपको फर्स्ट लैंडिंग आपको तीन बाई तीन फुट की मिलती है एंड आपको 4 फुट की लैंडिंग सेकंड मिलती है। फाइनली आप यहाँ पर अपने फर्स्ट फ्लोर पर पहुँच जाएंगे। इस प्रत्येक स्टेप का राइजर जो है आपका 7 इंच है एंड ट्रेड आपकी 10 इंच होने वाली है और स्टेयरकेस की चौड़ाई आपकी 3 फुट होने वाली है। यहाँ पर आपको 4 फुट की जो मेन एंट्री मिलने वाली है लॉबी एंड हॉल के लिए डायरेक्ट। उससे पहले हम आपको बता दें इसमें आप कार पार्किंग कर सकते हैं और बाइक पार्क भी हो सकती है, क्योंकि काफ़ी जगह होने वाली है आपकी 12 फुट बाई 14 फुट इसमें जगह मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद आप यहीं से अपने कार पार्किंग से ही एंट्री कर सकते हैं अपने गेस्ट रूम में। गेस्ट रूम का साइज आपका है 11 फुट 1.5 इंच बाई 10 फुट का है, जिसमें हमने आपको अटैच लेट बाथ भी दिया हुआ है कि गेस्ट अंदर ना जाए, आपने यहीं पर सारी व्यवस्था की हुई है। आपको अटैच लेट बाथ मिलता है देखने को 6 फुट बाई 4 फुट का गाइस अटैच लेट बाथ है। यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए इसके 2 फुट का हमने वेंटिलेशन आउट साइड लगाया हुआ है और आप देख सकते हैं इस गेस्ट रूम के वेंटिलेशन के लिए आपको विंडो मिलता है यहाँ पर 4 फुट का, जिसके बाहर आप यहाँ पर लगा सकते हैं, अपनी गार्डनिंग कर सकते हैं, प्लांट्स लगा सकते हैं, जिससे आपको इस रूम के आपकी शुद्ध वायु मिलती रहे। और इस वॉल का साइज हम बता दें आपको ये हाफ रहने वाला है और इस सिर्फ यहाँ तक ये कॉलम पे पूरा ये स्टेयर केस बनने वाला है गाइस। यहाँ पर हाफ में लगने वाला है डोर।
अब इसी गेस्ट रूम से भी आप अपनी लॉबी एंड हॉल में डायरेक्ट एंट्री कर सकते हैं और आपकी मेन एंट्री भी चार फीट की है। जी हाँ गाइस, आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर गेस्ट रूम से डाइनिंग एंड हॉल की तरफ आपको चार फुट का विंडो एक और देखने को मिलता है। दो विंडो इस रूम में लगाए हुए हैं। आप लॉबी एंड हॉल में आने पर आपको पता चलता है इसका साइज है पंद्रह फुट छः बाई सत्रह फीट साढ़े चार इंच, जो कि काफ़ी बड़ा है। आप किसी भी में ले सकते हैं। इधर इस साइड हमने जो है आपके लिए डाइनिंग सेटअप किया हुआ है और ये आपका सोफा सेटअप है। गाइस आप देख सकते हैं इसमें हमने डाइनिंग सेटअप इसीलिए इस साइड में किया हुआ है। आप देख सकते हैं इसी के जस्ट सामने आपको एक किचन देखने को मिलता है, जिसका साइज सात फीट साढ़े सात इंच बाई सात फुट साढ़े सात इंच है। इसके वेंटिलेशन के लिए आपको चार फुट का विंडो जो है आपका जो कार पार्किंग की साइड में मिल रहा है, जिससे आपको शुद्ध वायु मिलती रहेगी और आपको वेंटिलेशन के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। जी हाँ गाइस, इसमें हमने ये गेट का प्रोविजन रखा हुआ है, इसमें ढाई फुट का गेट लगाया हुआ। अगर आप इसको ओपन किचन रखना चाहते हैं तो ओपन भी बनवा सकते हैं, मॉडुलर किचन बनवा सकते हैं गाइस। आगे चलने पर आपको लॉबी एंड हॉल से ही एक्सेस करने को मिलता है कॉमन बाथरूम। ये बाथरूम का साइज आपका सात फुट साढ़े सात इंच बाई पाँच फीट का है गाइस। इसी बाथरूम से आप अपने ओटीएस में जा सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। और इस ओटीएस का साइज आपका मिलने वाला है तीन फुट छः इंच बाई चार फुट। इसमें गाइस अपनी आप वॉशिंग मशीन वगैरह रख सकते हैं और वॉशिंग एरिया है यूज में ले सकते हैं। ये ओटीएस का मतलब होता है ओपन टू स्काई, जो कि स्काई आसमान तक आपका ओपन ही रहने वाला है, इस पर कोई स्लेप नहीं डलेगी। आपको आगे ले चलने पर आपको मिलता है ये लेटरिन है, कॉमन लेटरिन पूरा, जो इसका साइज आपका तीन फुट नौ इंच बाई चार फुट का गाइस। इसका जो सीट का पोजीशन रखा हुआ है वो नॉर्थ टू साउथ में है, जो कि वास्तु के अकॉर्डिंग एकदम राइट है। इसके वेंटिलेशन के लिए दो फीट का जो है वेंटिलेटर आपको ओटीएस में देखने को मिलता है। जस्ट आपको लॉबी इन हॉल से एंट्री मिलती है आपके बेडरूम में, फर्स्ट बेडरूम में। इसका साइज आपका बारह फुट बाई ग्यारह फुट का है। इसमें हमने साढ़े तीन फुट का विंडो ओटीएस में लगाया हुआ है, जिससे आपको वेंटिलेशन के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और ये आपका बेडरूम जो है, आपका जो बेड ये वेस्ट टू ईस्ट है, जो कि एकदम राइट है बस के अकॉर्डिंग। आप देख सकते हैं सेकंड बेडरूम में आप एंट्री करते हैं, इसका साइज आपका ग्यारह फुट डेढ़ इंच बाई ग्यारह फुट का साइज है, जो कि काफ़ी बेहतरीन साइज है। आप देख सकते हैं इसके वेंटिलेशन के लिए हमने लॉबी एंड हॉल की साइड में आपको यहाँ पर चार फीट का विंडो दिया हुआ है।
जो कि वेंटिलेशन की प्रॉपर व्यवस्था बनी रहेगी। इस बिल्डिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। आपको ये प्लान कैसा लगा इस समय एक कांटेक्ट वो कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप अपना प्लान बनवाना चाहते हैं प्लान तो हमारे contact number eight one nine two eight two double seven four three पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं गाइस। हम आपका भी प्लान ज़बरदस्त से बनाएंगे। और आपकी कोई भी क्वेरी तो हमें कमेंट बॉक्स में आप इसे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो हमें एक लाइक करके बता सकते हैं गाइस। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक पड़े हुए हैं, आप उसमें जाकर सारे वीडियो हमारे देख सकते हैं गाइस। सो इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, अपने माँ बाप का ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए और वीडियो देखते रहिए, बिल्डिंग्स को बनवाते रहिए। Thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।